महेश्वरी साड़ी, कपास, मिर्च सबके लिए खरगोन को जाना जाता है। नर्मदा नदी मां नर्मदा के पावन तट पर है। लेकिन यहाँ पर जनता चुनावों को लेकर क्या सोच रही है? भारी तादाद में लोग, एक बार सबको चारों तरफ दिखा दीजिए। ये सभी लोग इस भरी गर्मी में, धूप में इंतजार कर रहे हैं कि उनकी आवाज आज तक के जरिए सभी लोगों तक पहुंचे। कुछ महिलाएं यहाँ पर बैठी हुई है, आप लोग क्या सोच रहे हैं चुनाव में, आपके क्या मुद्दे हैं?
चुनाव में मुद्दे तो कुछ भी नहीं है, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे और लाकर ही रहेंगे।
हाँ, वह जो राम को लाए हम उनको लाएंगे।
हमारे यहाँ तो जो बहुत अच्छा विकास हुआ है। यहाँ पर जो सांसद महोदय थे, इन्होंने पिछले पाँच साल में यहाँ पर मेडिकल कॉलेज लेकर के आए, नवग्रह कॉरिडोर का लेकर के आए, अभी खरगोन का जो बाईपास रिंग रोड वह भी।
आप लोग BJP से जुड़े हुए लोग हैं, चलिए ठीक है। कुछ कपास की चूंकि बात हो रही है तो मुझे थोड़ी सी जगह दे देंगे, मैं बैठना चाह रही हूँ। कपास पर आप लोग बात कीजिए, कपास को लेकर, क्योंकि ये इलाका है किसानों की क्या मांग है, क्या है, क्या आप लोग खुश हैं, क्या है आप लोग?
देखिए, ये जो पश्चिमी मध्य प्रदेश है, या इसके सात जिले जो है कपास पैदा करते हैं और हमारा जो राजधानी है भोपाल, वो यहाँ से 400 किलोमीटर दूर है। कपास जो जिले पैदा करते हैं वहाँ उद्योग नहीं है, कपास से जुड़े हुए टेक्सटाइल उद्योग भी नहीं है। टेक्सटाइल उद्योग उन जगहों पे है जहाँ पर कपास पैदा नहीं होता है और यह हमारे देश की विडंबना है, खाली मध्य प्रदेश की नहीं। यदि देश में कपास गुजरात में पैदा होता है तो टेक्सटाइल की मिलें जो है तमिलनाडु में है। तो ये हाँ
ये बड़ी बात आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं जहां पे कपास उगाया जाता है वहां पे टेक्सटाइल हब बने ताकि यहाँ पर ज्यादा लोगों को रोज रोजगार
हब बने, रोजगार मिले, प्रोसेसिंग हो, जिससे किसानों को अधिक से अधिक पैसा मिले। यदि आप एक शर्ट लेने जाते हैं ब्रांडेड तो चार हजार रुपए में मिलती है, उसका कपास का वजन केवल ढाई सौ ग्राम है, केवल ढाई सौ ग्राम, ढाई सौ ग्राम कपास, ढाई सौ ग्राम कपास जो है वो सौ रुपए का हुआ और यदि उसका धागा बनाएंगे तो ढाई सौ रुपए का हुआ।
लगभग मतलब कितना?
वो ढाई सौ रुपए का धागा चार हजार रुपए में बिकता है, लेकिन किसान को तो सौ रुपए ही मिलते हैं। तो यह किसान की प्रोसेसिंग नहीं होने का विडंबना है।
तो ये जो 400 गुना, 400 नहीं 40 गुना हुआ, 100 से सीधा 4000 पहुंच गया। ये कौन कौन बीच में कमाता है, कैसे होता है पूरा जो प्रोसेस?
ये मैक्सिमम ब्रांडिंग और जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं वो विश्व में अपनी ब्रांडिंग करती हैं और समय समय के ऊपर वो आपके ब्रेन मैपिंग करती हैं। यदि आपको ऐसा लगता है कि मेरे पास पैसा हो गया, अब मैंने कुछ अलग दिखना चाहिए, तो वो ये बताएंगे कि आप अलग दिख रहे हो चार हजार की शर्ट पहन के।
मतलब पूरा मार्केटिंग का खेल है, है ना?
मार्केटिंग का खेल है। हाँ,
तो आपका ये कहना है कि खरगोन सिर्फ कपास का सेंटर क्यों, टेक्सटाइल हब भी बने ताकि यहाँ पर बच्चों को रोजगार।
बन सकता है। यहाँ पर पानी है, बिजली है, जमीन है, स्किल है। यहाँ के लेबर गुजरात, महाराष्ट्र और भी अन्य प्रदेशों में जाते हैं। यहाँ पर कम से कम दस बसें मजदूरों को लेकर जा रहे हैं, मजदूरों को लेकर दस बसें जाती है रोज।
देखिए आपकी बात पे तालियां बज रही हैं, तालियां बज रही हैं।
मतलब हमारे पास सब कुछ साधन है लेकिन नहीं है तो हमारी इच्छा शक्ति, हमारे नेतृत्व की इच्छा शक्ति, यदि यहाँ पर कॉलेज आता है तो वो बड़े नेता अपने क्षेत्र में ले जाते हैं और यहाँ के नेता कह नहीं पाते क्योंकि अगली बार टिकट नहीं मिलेगा।
और रिपोर्ट कार्ड दिखाना रहता है, रिपोर्ट कार्ड दिखाना रहता है। चलिए आप लोग बताइए, कितने आम लोग हैं, मुझे बताइए आम लोग कितने हैं यहाँ पर जो किसी पार्टी से नहीं जुड़े हैं, ईमानदारी से बताइएगा। ठीक, आप बोलिए दादा, आपके क्या मुद्दे? किसान संघ के। क्या है किसानों की इस इलाके में क्या मांगे बताइए।
सबसे किसानों की तो दशा के नाम पर वैसे ही दोनों पार्टियां बड़े बड़े दावे करती है, जमीनी हकीकत कुछ नहीं है, केवल उसको फुटबॉल बना रखा है, कभी इस पाले में कभी उस पाले में। सभी लोग अपने अपने स्वार्थ और हितों को साधते हुए, जो असली मेहनत का किसान है वो भी आज उसको जो उसका मूल्य मिलना चाहिए वो मिल नहीं पा रहा है। हमें बार बार छलावा किया जा रहा है, कहीं देखते हैं कि सम्मान निधि के माध्यम से, मुआवजे के माध्यम से, पर हमको हमारी उपज का मूल्य जो चाहिए वो मुश्किल से मिल नहीं पाता है। आज दिखावे के लिए सरकार भी समर्थन मूल्य के माध्यम से सरकारी खरीदी सीसीआई, लेकिन कुल मिला के यही एजेंसी हमारे साथ ऐसा छलावा करती है कि वो बहाना बनाकर हमारे रेट कम ज्यादा करते। कुल मिलाकर यही है कि किसान का जीवन, वो मेहनत करता है, खूब मेहनत करके फसल भी उत्पादन, लेकिन उसको पता नहीं है कि उसकी उपज का मूल्य क्या रहेगा। आए हाँ, आए दिन कभी कम ज्यादा हो जाता है। और इससे।
आप भी बोलेंगे? ठीक है, चलिए कुछ और लोग जो अन्य अन्य क्षेत्र से हो, अपना अपना काम है, पहले बताइएगा क्या काम कर रहे हैं, सिर्फ नेता नहीं सबकी आवाज आनी चाहिए।
जी,
क्या करते हैं आप?
मैं किसान हूँ। अभी आज के चुनाव में जो है, अभी चुनाव का मौसम चल रहा है और भारत की जनता केवल आपके टीवी को देखकर यदि निर्णय ले तो अभी जो घटनाएं घटी है उसके माध्यम से यदि निर्णय ले तो एक तरफ सीएए लागू हुआ, राम मंदिर निर्माण हुआ और बहुत धारा 370 लागू हुआ, लेकिन congress कहती है कि हम आएंगे तो इन सबको खत्म कर देंगे। क्यों खत्म कर देंगे? क्या मंदिर के निर-, मंदिर निर्माण को ध्वस्त करके फिर से बाबरी मस्जिद बनाएंगे? है? इस प्रकार की घटना घटेगी तो क्यों आखिर congress को वोट दे? नहीं देना चाहिए, नहीं देंगे, नहीं देंगे।
जब टूटने लगे हौसले, जब टूट
शायरी आ रही है, शायरी आ रही है चचा, अरे चाचा जी एक सेकंड, शायरी आ रही है उसके बाद आ रहे हैं आपके पास आ रही है उसके बाद।
जब टूटने लगे हौसले तो इतना याद रखना, बिन मेहनत के हासिल तख्तो ताज नहीं होते। ढूंढ लेते हैं अंधेरे में मंजिल अपनी, क्योंकि जुगनू किसी रोशनी के मोहताज नहीं होते। और ऐसा ही हमारा नेतृत्व है जुगनू के रूप में नरेंद्र दास मोदी।
भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता, जो हमारी सिर्फ एक लोकसभा होती थी, आज हम 400 पर पहुंचे हैं।
आप कार्यकर्ता है BJP के?
नहीं मैम, हाँ,
मैंने अभी बोला था कि कौन कौन पार्टी से नहीं,
एडवोकेट मूल रूप से मैं वकालत करता हूं, परंतु चूंकि मेरी विचारधारा उनसे मिलती है, इसलिए मैं भारत का एक सर्वश्रेष्ठ नेतृत्व मानता हूं।
कि एक भगवान राम के नाम को कब तक भुनाइएगा, पूछ रहे हैं।
नहीं बनाएंगे, हम भगवान राम को नहीं बनाएंगे। हमने काम किया है, विकास किया है। आप नवग्रह चौराहे पर खड़े हो जाओ और देखो, चारों दिशाओं में देखो, घूमोगे, विकास हुआ है कि नहीं हुआ है? बोलो ईमानदारी से, विकास हुआ है कि नहीं हुआ है? मोदी मोदी मोदी, विकास।
वो कह रहे हैं कि कैसे आपको पता है पहले से कि 400 पार होने वाला है? 400 पार होने वाला है, पहले से कैसे पता है, ये पूछ रहे हैं।
देश की जनता जो जिस प्रकार का मन बना चुकी है नरेंद्र मोदी जी के लिए, इस देश में पूरा वातावरण निर्मित हो गया है। उसी के विश्वास के कारण हम लोगों को लग रहा है कि 400 पार हम लोग करेंगे, क्योंकि मोदी जी जैसा नेतृत्व इस देश को पहली बार मिला है।